इस लेक्चर के अंदर जो मेन चीज़ हम देखने वाले हैं वो है generative ai TensorFlow के अंदर किस तरीके से यूटिलाइज़ की जाती है। generative ai के ऊपर सारे के सारे लेक्चर ऑलरेडी हमने अपलोड कर दिए हुए हैं और अगर आप इस वीडियो को फॉर द फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो वीडियो के पहले थर्टी सेकेंड आपके लिए हैं। मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ टाइम ज़ाया किए बगैर। अगर आप यहाँ पे गूगल में जाके codanics लिखेंगे तो आपके पास codanics डॉट कॉम हमारी एक वेबसाइट जो है वो ओपन हो जाएगी। एंड यूजुअली ये जो वेबसाइट है इसके ऊपर सारे का सारा कोर्स आप फाइंड आउट कर सकते हैं। हमारे यूट्यूब के ऊपर भी पूरे के पूरे कोर्सेज हमारे अवेलेबल हैं। सो, जब आप codanics डॉट कॉम पे जाएंगे, इन codanics डॉट कॉम उस वेबसाइट पे जाने के बाद आपके पास यहाँ पे कोर्सेज आ रहे होंगे। कोर्सेज के साथ साथ आपके पास आ, अगर यहाँ पे मैं क्लिक करूँ कोर्सेज में, so there are many courses which you can join, but this course जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, six months of AI and data science, सारी की सारी चीज़ें इस कोर्स के अंदर ऑलरेडी मौजूद हैं, ठीक है। और अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो मैंने ऑलरेडी ट्रांसफ़र लर्निंग और जो हमारे जितना भी अभी तक इस कोर्स में पढ़ाया गया generative AI, generative AI का पार्ट टू, ट्रांसफ़र लर्निंग क्या होती है, Machine Learning के मॉडल्स को इंप्रूव कैसे किया जाता है, सो ऑन एंड सो फोर्थ, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं। तो लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इस कोर्स में फ्रीली इनरोल करवा सकते हैं। और ये जो कोर्स है टोटली फ्रीली अवेलेबल है अंटिल अप्रैल 2024। उसके बाद इसकी थोड़ी सी नॉमिनल प्राइस रख दी जाएगी because we have to manage the website, लेकिन तब तक ये टोटली फ्री है और जितने भी लोग अभी तक पढ़ रहे हैं सभी के लिए ये चीज़ फ्री है। अब बात करते हैं generative ai के बारे में कि TensorFlow के अंदर generative ai कैसे यूज़ होती है। TensorFlow के अंदर जब आपने generative ai को यूज़ करना होता है, कोई ऐसी चीज़, generative ai से मुराद क्या है, एक ऐसी artificialintelligence जो एक डेटा पे ट्रेन हो, लेकिन जब वो प्रेडिक्ट करे किसी चीज़ को, वो एक नई चीज़ बना के दे, यानी कि जनरेट करे न्यू चीज़ based on the previous things. अब उसके लिए आपने क्या करना है, गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आपने, ऑब्वियसली मेरा थोड़ा सा नेट स्लो होगा because I am also live streaming this thing, TensorFlow पे जाना है, TensorFlow की वेबसाइट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप कुछ इस तरीके से TensorFlow की वेबसाइट के ऊपर चले जाएंगे, ठीक है। सो पहला तरीकाकार ये होता है, जब भी आपने किसी चीज़ को समझना होता है, किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन गेन करनी होती है, I would recommend कि आप उसकी वेबसाइट के ऊपर जाएं और वहाँ पे वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी गिवन होती है, ठीक है। अगर आप इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो इंस्टॉलेशन की ऑप्शन आ जाएगी, लर्न पे क्लिक करेंगे then you can learn a lot of things from here. और हमारा मेन काम है जी लर्न TensorFlow, यहाँ पे फंडामेंटल्स फॉर वेब अगर आपने यूज़ करनी है तो ये हमारे पास TensorFlow डॉट जे एस यानी कि जावास्क्रिप्ट की तरफ, और फॉर मोबाइल एंड एज यहाँ पे TensorFlow Lite, TensorFlow Lite के बारे में मैंने आपको बताया कि मोबाइल या एज, एज के ऊपर जब आपने TensorFlow के सिस्टम को यूज़ करना है like Android, iOS, Edge T P U and Raspberry Pi के अंदर, तो आप TensorFlow Lite को यूज़ करते हैं, लाइट को यूज़ करते हैं। और फिर प्रोडक्शन के लिए आपके पास एम एल की पाइपलाइन होती है यूजिंग टी एफ एक्स, ठीक है। तो ये चार हमारे पास मॉड्यूल्स होते हैं इसके। अब हमने TensorFlow को लर्न करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ and it will open a little bit slow this time because as I said मेरी इंटरनेट की स्पीड थोड़ी सी स्लो है।
ठीक है जी। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो सी ट्यूटोरियल्स पे आप जाएंगे। ट्यूटोरियल्स पे जाने के बाद अब लेफ्ट साइड के ऊपर TensorFlow के अंदर हर एक चीज़ दी हुई है। अगर आप यहाँ पे गौर करें जनाब, TensorFlow ट्यूटोरियल्स हैं, क्विक बिगिनर गाइड है, एक्सपर्ट के लिए गाइड है। तो अगर आप TensorFlow बिगिनर गाइड को अच्छे तरीके से समझ जाते हैं, दैट्स इनफ फॉर यू। ये इनके ट्यूटोरियल्स भी दिए हुए हैं, ये गोरों के बनाए हुए हैं तो इंग्लिश के अंदर होंगे। आप ज़ीरो से TensorFlow सीख सकते हैं और बेसिक कंप्यूटर विजन के मॉडल्स भी यहाँ से सीख सकते हैं। टेंसर बोर्ड एक चीज़ है which we are going to use in our our lectures इंशाल्लाह इन फ्यूचर, और TensorFlow हब को भी हम यूज़ करेंगे। मॉडल को ऑप्टिमाइज़ कैसे किया जाता है, and there are many things जो TensorFlow से रिलेटेड हैं। अब अगर आप बिगिनर्स पे क्लिक करते हैं तो आपके पास बिगिनर्स के ट्यूटोरियल्स आ जाएंगे यहाँ पे, समथिंग लाइक दिस, जो जो बिगिनर लेवल के हैं। फिर एडवांस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एडवांस्ड के आ जाएंगे, and then you can see a lot of things here inside the advance tutorial. करना आपने क्या है, मैं अगर विजन पे क्लिक करता हूँ, now you can see here कि आपके पास object detection, transfer learning with movie net, video classification, object detection with T F hub, image segmentation, data augmentation, transfer learning with T F hub, and there are many other things जो हम यहाँ से देख सकते हैं। सो अगर मैं विजन के ऊपर कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क के ऊपर क्लिक करूँ तो ये हमने टास्क ऑलरेडी कर लिया है, ठीक है। And you can do the same task, और यहाँ से आप इनकी नोटबुक डाउनलोड करके इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं जो हम पिछले दिनों से करते आ रहे हैं। डेटा ऑगमेंटेशन क्या होता है वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं, एंड देन इमेज सेगमेंटेशन वगैरह भी यहाँ से आप कर सकते हैं। आपके पास ये पूरी नोटबुक पड़ी होती है, सिंपली आपने मॉडल्स देखने होते हैं जो जो मॉडल्स यहाँ पे मौजूद हैं, and then you you can run your models based on the image segmentation, या आप डिफरेंट प्री ट्रेन मॉडल्स को यूज़ कर सकते हैं एज ट्रांसफर लर्निंग। जैसे यहाँ पे मास्क को अगर आपने सेगमेंट करना है then you can use this for computer vision analysis. Object detection के लिए भी TensorFlow यूज़ की जा सकती है, क्योंकि हमारा टॉपिक मेन कंप्यूटर विजन इस वक्त नहीं है, सो इस वजह से मैं इस पर ज़्यादा बात नहीं करूँगा। लेकिन अगर आप गौर करें यहाँ पे फ़ौरन नीचे GANs फॉर इमेज जनरेशन आ गया, ठीक है। This is the thing image tutorial के अंदर अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे GAN फॉर इमेज जनरेशन है। और GAN क्या है, ये बेसिकली जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स होते हैं, जिसके बारे में मैंने उस दिन भी बात की थी आपके साथ जब हम generative ai पढ़ रहे थे। And here we are going to use this kind of notebook, और इसको अंडरस्टैंड करके हम देखेंगे कि GANs किस तरीके से अंडरस्टैंड किए जाते हैं और GANs को यूज़ करते वक्त आपने किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है, ठीक है। यहाँ तक आप आ गए हैं GANs फॉर इमेज जनरेशन के ऊपर। अब इसका लिंक जो है मैं आपको चैट के अंदर भी दे रहा हूँ और इसी का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर भी दे रहा हूँ GANs का। तो अगर आप डिस्क्रिप्शन में देखेंगे रिफ्रेश करने के बाद then you will find this link. Otherwise you can actually go to TensorFlow resources के अंदर, रिसोर्सेज के अंदर ये GANs आपके पास generative artificial faces with celeb a progressive GAN model है ये, ठीक है। ये एक ऐसा GAN मॉडल है which you can use and you can utilize the power of generative AI.
यहाँ तक क्लियर हो गया जी। अब ये नोटबुक आप गूगल कोलैब पे भी चला सकते हैं, गिटहब के ऊपर भी इसे व्यू कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं यहाँ से, और टी एफ हब यानी कि TensorFlow हब मॉडल के ऊपर भी इसे देख सकते हैं। और ये this Colab demonstration, uh, demonstrates use of T F hub, और यहाँ पे अगर आप देखें तो जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स यानी कि GANs, generative ai का जो मॉडल है उसको यूज़ किया जाएगा। The module maps from n dimensional vectors called latent spaces to R G B images, ठीक है। तो क्या कर रहा है ये बेसिकली लेटेंट स्पेसेस से आर जी बी इमेजेस बना के देगा। लेटेंट स्पेसेस को याद रखें, मैंने जब की टर्म्स वाला आपको लेक्चर दिया था जिसके अंदर हमने लेटेंट स्पेस देखी थी, पहले आपके पास इनकोडर होते हैं, फिर लेटेंट स्पेसेस आते हैं, फिर डिकोडर्स आते हैं, जिसकी बेस पे वी ए ई, जिसको मैं वेरिएशन, अ, वी ए ई क्या था, I forgot name, V A E क्या था आप बता सकते हैं चैट के अंदर? वी ए ई, वी ए ई, हम्म, मेरे दिमाग से निकल गया। वी ए ई वेरिएशनल तो मुझे पता था, और क्या था इसके अंदर? Auto encoders, exactly variational auto encoders की तरह हम इसे यूज़ कर सकते हैं। और कभी कभार ऐसा भूलना अच्छा होता है ताकि आप रिकॉल कर सकें कि आप क्या चीज़ पढ़ के हटे हैं पिछले लेक्चर्स के अंदर। बाय the way, ये उसी तरीके से उनमें जो लेटेंट स्पेसेस थी उनकी बेस पे हम आर जी बी इमेजेस को बनाएंगे। लेटेंट स्पेस क्या है? जितना भी डेटा हमारे पास ट्रेनिंग का पड़ा है उनके टुकड़े टुकड़े करके या छोटे छोटे पीसेस बना के आप एक ऐसी डायमेंशनल, अ, लोअर डायमेंशनल स्पेस में रख देते हैं जिससे आप इमेज को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। Two examples are provided, mapping from latent spaces to images, पहली ये वाली एग्जाम्पल है, and then given a target image using gradient descent to find a latent vector that generates an image similar to the target image. ये दो कॉन्सेप्ट आज हमने देखने हैं और ये दो कॉन्सेप्ट किस तरीके से हमें, अ, अंडरस्टैंड कर सकते हैं हम उसके बारे में देखने से पहले मैं कोशिश करता हूँ आपको लेटेंट स्पेसेस का कॉन्सेप्ट एक दफ़ा दोबारा दिखा दूँ ताकि आपको एक चीज़ क्लियर हो जाए कि किस तरीके से लेटेंट स्पेसेस जो हैं हमारे पास काम करती हैं। Just give me one second because I have to actually open another slide जिसके ऊपर ये सारा कुछ हमने रखा हुआ है। So I am gonna show you कि किस तरीके से आप लेटेंट स्पेसेस का रोल जो है वो देख सकते हैं। लेट मी सी, uh, क्या जी, यस here. लें जनाब, ये आपके पास मैंने की टर्म आपको दी थी वेरिएशनल ऑटो इनकोडर्स जब हमने पढ़े थे, ठीक है। और ये क्या करते हैं, ये एक जनरेटिव मॉडल है that uses neural network to encode inputs into a latent space. ये हमारा ट्रेनिंग डेटा था जिसकी बेस पे ऑलरेडी हमारे पास प्री ट्रेंड मॉडल पड़े होते हैं और वो क्या करते हैं, चीज़ों को इनकोड करके एक लेटेंट स्पेस में भेज देते हैं।
लेटेंट स्पेस से जब आप नई इमेज बनाते हैं, this is called generative AI, और ये काम आपके GANs करते हैं, जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स। gan में एक जनरेटर होता है और एक डिस्क्रिमिनेटर होता है, तो सो दो न्यूरल नेटवर्क इकट्ठे चल रहे होंगे। अब हमने एक फेक इमेज जनरेट करनी है और साथ में डिस्क्रिमिनेटर के थ्रू मैपिंग हमने कर ली एक, और फिर रियल इमेज के साथ उसको कंपेयर करके हमने सिमिलर इमेज भी बनानी है। So we are going to do these two tasks in one go according to the notebook जो यहाँ पे आपको दिखाई गई है। अगर आप यहाँ पे गौर करें, उन्होंने बोला है कि mapping from latent space to images, ये हमने काम करना है। And then given that the target image, use gradient descent to find a latent vector. Latent vector का मतलब ये है the vector that belongs to some specific image and we have to generate that image. इसकी मिसाल मैं आपको बहुत ही सादा अंदाज में देने वाला हूँ। आपने एक कॉन्सेप्ट सुना होगा क्लोनिंग का, नहीं आप बायोलॉजिस्ट कोई मसला नहीं है। एक मैं बात करता हूँ, फिल्मों के अंदर डबल शॉट नहीं आ जाते थे कि इधरों भी अक्षय भजे आ रहा, दूसरी साइड तो भी अक्षय भजे आ रहा, डबल शॉट जो होते हैं फिल्मों के अंदर। यार ये एनिमल मूवी के अंदर जो अनिल कपूर का एक डबल बॉडी बॉडी डबल बनाया गया था, बेसिकली वो अनिल कपूर ही था मेकअप के साथ। सो जस्ट इमेजिन कि आप वही काम डबल शॉट वाला यहाँ पे करने वाले हैं। जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क आपको एक सिमिलर इमेज भी बना के देगा न्यू इमेज के साथ साथ। So two types of generative adversarial network इस नोटबुक के अंदर काम करेंगे। एक आपके पास नई इमेज बनेगी, एक आपके पास एक ऐसी इमेज बनेगी विच इज़ अ क्लोन और कॉपी और similar having similar properties of some other image जिसके हमारे पास लेटेंट वेक्टर्स मौजूद हैं। मिसाल आपको एक और देता हूँ मैं। याद है वो तस्वीरें काटने वाली एग्जाम्पल जो मुझे बचपन में शौक था कि तस्वीरें रखता था मैं सारी और सारी की सारी के छोटे छोटे पीसेस कर देता था कैंची चला के। तो अब क्या है, जब मैं उससे नई इमेज बना रहा हूँ उन टुकड़ों से, लेगोस भी एक गेम होती है उससे भी आप बना सकते हैं, बट कीपिंग इन माइंड कि मैंने तस्वीरें दस ली, उनको काट दिया, सर धड़ सारी चीज़ें अलहदा कर दी, उनको मैंने ऐसे करके डब्बे में मिक्स कर दिया। मैं नई नई चीज़ें उठाऊंगा, एक नया इंसान या एक नई तस्वीर उससे बनाऊंगा। This is called generative AI. अब क्या होता है, वो जो टुकड़े कट गए हैं दैट्स लेटेंट स्पेस, और हर लेटेंट स्पेस के अंदर ग्रेडियंट डिसेंट के through you can find the latent vector that represents the original image, और उन लेटेंट वेक्टर्स को दोबारा जोड़ के जब आप सिमिलर काइंड ऑफ इमेज बनाने वाले होते हैं, that's actually we are going to do that in this notebook. समझ आ गई? दो किस्म के आपके पास generative ai के टूल्स जो हैं वो काम करते हैं। यहाँ तक आपको एग्जाम्पल क्लियर हो गई होगी। डबल शॉट वाली एग्जाम्पल तो बहुत ज़बरदस्त होगी। So mapping means new from latent spaces and given a target image using gradient descent to find a latent vector that generates an image similar to the target image. हमारे पास प्री रिक्विजिट कौन कौन से हैं? आपको लो लेटेंट TensorFlow कॉन्सेप्ट्स का पता होना चाहिए, GANs का पता होना चाहिए जो विकीपीडिया से आप पढ़ सकते हैं, मैंने भी आपको इंट्रोडक्शन करवाया। और आप प्रोग्रेसिव GANs, प्रोग्रेसिव GANs क्या होते हैं? ये बेसिकली ऐसे जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स हैं जो साथ साथ ग्रो भी करते हैं। मैं इसकी मिसाल दे देता हूँ। एक ऐसा कॉन्सेप्ट जो एक चीज़ बनी है और इसको देख के अगली दफ़ा जो नई चीज़ बनेगी वो पहले से भी अच्छी होगी। सो प्रोग्रेसिव, अ, जो आपके पास जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स होते हैं वो बेसिकली साथ-साथ ग्रो भी करते हैं। और इसकी एग्जांपल देखने के लिए अगर मैं यहाँ पे जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क के लिंक पे क्लिक करता हूँ और ये जो तीन लिंक्स उन्होंने दिए हुए हैं इनके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, which will take some time to open. तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जब आपके पास टाइम हो please go through these documentation, क्योंकि सिर्फ मुझे सुनना ही इस कोर्स का पार्ट नहीं है, you have to also read out some material जो मैंने ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर दिया हुआ है। सो विकीपीडिया का यहाँ से पेज ओपन होता है। जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क का मैंने पहले भी आपको बता दिया, ये generative ai का कंसेप्ट है जिसके अंदर दो न्यूरल नेटवर्क होते हैं, और इसी को मैं दोबारा से आपको समझा देता हूँ यहाँ पे। Generative adversarial networks are a class is a class of machine learning framework where two neural networks, a generator and discriminator, are trained simultaneously. ये आपका, अ, जो नॉइज वेक्टर है, यानी कि आपके पास जो लेटेंट स्पेस है, इसके ऊपर आप जनरेटर नेटवर्क चलाएंगे, ठीक है। जनरेटर नेटवर्क चलने के बाद आपके पास एक फेक इमेज जनरेट होगी, ठीक है, which is a new image. फिर एक डिस्क्रिमिनेटर होता है जो क्या करता है, रियल, रियल इमेज के साथ इन्हें कंपेयर करके बताता है कि ये जो फेक इमेज है ये नियर टू रियल है कि नहीं, and then it predicts the label. So basically आप क्या करते हैं, फेक इमेज के थ्रू डिस्क्रिमिनेटर को धोखा देते हैं। In, in other words, in in a good way, धोखे से मुराद है कि उसको चकमा देते हैं कि फ़र्क ही ना पता चले। ये वही बात होगी कि डिफरेंट मूवीज़ के अंदर जो डबल शॉट होते हैं हमें पता ही नहीं चलता कि ओ सी के ओ सी, और अक्सर पुरानी इंडियन और पाकिस्तानी मूवीज़ में अगर डबल शॉट आ जाता था एंड तक पता ही नहीं सी चलता भी केड़ा बंदा है, ठीक है। वो, अ, कपिल शर्मा के शो के अंदर भी दो आती हैं ना, वो क्या नाम था उनका यार, वो दो हैं ना जुड़वा, अक्सर औकात आपको भी आइडेंटिकल ट्विंस जो है वो नज़र आते होते हैं, आपको समझ नहीं आती, आपके इर्द गिर्द भी होंगे identical twins. So these kind of things we can actually use a discriminator. Discriminator कोई भी ऐसी चीज़ है जो बेसिकली उनमें फ़र्क करके हमें बताती है कि if this फ़र्क is true और नॉट। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब जनरे-, जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क के पूरा विकीपीडिया का पेज है, I would recommend कि आप इसे पढ़ें। और यहाँ पे TensorFlow की बेसिक्स आपको पता होनी चाहिए, जीपीयू कैसे चलता है और कौन-कौन सी चीज़ें कैसे चलती हैं, इस पर मैंने पूरा लेक्चर दिया है। टेंसर्स क्या होते हैं and how you can identify the neural network and how you can create, ये आपको पता होना चाहिए। एंड then ये है जी एक paper which is very important, और इसका लिंक भी बायो आर्काइव, नहीं, बायो आर्काइव नहीं, दिस इज सिंपल आर्काइव, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दे रहा हूँ। एंड I recommend कि प्लीज़ इस पेपर को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। ओके, चिंकी मिंकी है उनका नाम, जो मैं बात कर रहा था ना कपिल शर्मा के शो के अंदर आती थी चिंकी मिंकी, ठीक है, उनकी बात कर रहा था। By the way double shot की बात हो रही थी, आपको समझ आ गई।
And now ये पेपर जब आप पढ़ेंगे ना, then you will understand a lot of things about progressive growing of GANs for improved quality, stability and variation. जो सिंपल GANs थे वो अच्छी क्वालिटी नहीं देते थे, now progressive growing GANs can give you good quality. आप यहाँ से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, आप अदर फॉर्मेट्स भी देख सकते हैं, जैसे मेरे पास यहाँ पे जो आ रही है पीडीएफ की आ रही है, एंड यस पीडीएफ ही डाउनलोड कर लेते हैं फिलहाल के लिए, and then I will open this PDF file and here you go. This is the paper which I would recommend everybody to take a print out of this paper. और देखें आप जो हैं पढ़ना चाह रहे हैं, ठीक है, और डिजिटली बहुत कम पढ़ा जाता है। मैं रिकमेंड करूँगा कि ये पेपर को आप प्रिंट करें और प्रिंट करने के बाद जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स को प्रोग्रेसिव फॉर्म जो है उसको ज़रूर देखें। यार जब तक आप खुद पे इन्वेस्ट नहीं ना करेंगे, कितने के प्रिंट निकल आएंगे, दस रुपये के, बीस रुपये के निकल आएंगे। At the end it can help you to grab more knowledge, और ये आपकी एक क्या उसे कहते हैं आर्काइव बन जाएगी। आर्काइव से मुराद होता है कि जब भी फ्यूचर में आपको प्रॉब्लम हो आप ये पेपर के ऊपर जा सकते हैं, ठीक है। I recommend कि आप इसका प्रिंट लें। ये है जी पेपर जो बताता है कि किस तरीके से 2018 के अंदर जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स जो हैं वो काम किए थे, और ये कॉन्फ्रेंस पेपर होता है। यूजुअली कंप्यूटर साइंस के जितने भी पेपर होते हैं वो कॉन्फ्रेंस के होते हैं। और अगर आप गौर करें ज़्यादातर लोग जो इसके अंदर हैं वो बेसिकली जो डेनमार्क की आल्टो यूनिवर्सिटी, मेरे ख्याल से ये आल्टो या तो स्वीडन की है या डेनमार्क की, I don't remember exactly, मैं यहाँ से सर्च कर लेता हूँ, Aalto university, and the other people are working on Nvidia. Nvidia क्या है, अब आपको ये पता होना चाहिए कि एनवीडिया क्या चीज़ है। ये बेसिकली फिनलैंड में यूनिवर्सिटी है, ऑल्टो यूनिवर्सिटी। सो बेसिकली ये चार लोग एनवीडिया के साथ मिलके इन्होंने जन-, progressive growing of generative adversarial networks जो है उनको बनाया, या आप कह सकते हैं इम्प्रूव किया GANs को, एंड उनकी क्वालिटी, स्टेबिलिटी एंड वेरिएशन को भी इम्प्रूव किया। और कैसे किया वो सारा मेथड यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। वो बेसिकली तो ये, अ, आप कह सकते हैं कि पीछे उनके एक डिस्क्रिमिनेटर होता है, एक जनरेटर होता है, और उन्होंने आर जी बी लेयर्स को मल्टी स्केलिंग करके यहाँ पे तस्वीरों को जनरेट किया। अगर आपको नहीं भी समझ आएगी, इसकी 10% भी इस पेपर की समझ आते थे, that's enough for you for now, क्योंकि आप यहाँ पे बहुत कुछ ऐसा सीखेंगे which has never been done before, ठीक है। सो 2018 का ये पेपर है बट स्टिल एप्लीकेबल है। रीज़न क्या है कि इस तरह के पेपर जो हैं ये आपको और भी ज़्यादा टू द पॉइंट नॉलेज वो देते हैं जो इस वक्त दुनिया में चल रहा है। हम लोग थोड़ा सा पीछे इसी वजह से हमें पढ़ने की आदत नहीं है। ਇੱਥੇ ਕੋਈ टिकटॉक पर डांस करके ਤੁਹਾਨੂੰ पढ़ा देगा ना, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ सही कह रहा है, this person is saying the right thing. लेकिन अगर कोई आपको पेपर का या रेफरेंस देगा, at that point you will say ना पेपर नहीं पढ़ना, आप बता दें। ऐसे ना किया करें, आप प्लीज़ पेपर ज़रूर पढ़ेगा। जो लोग पेपर पढ़ने वाले हैं ज़रा कमेंट सेक्शन के अंदर हैश टैग codanics ज़रूर लिखिएगा। It will help us as well, but on the other side it will show me कि आप कितने इंटरेस्टेड हैं इस पेपर में। टॉकिंग अबाउट द पेपर्स, अब आप हैशटैग codanics जब तक लिख रहे हैं तब तक मैं नोटबुक यहाँ से डाउनलोड करता हूँ, ठीक है। ये मैंने नोटबुक को रन किया और ये डाउनलोड हो गई है। And I will actually open this notebook inside my repository, जहाँ पे मेरे पास, अ, generative ai का जो काम है स्टार्ट हो रहा है। तो यहाँ पे ओके, तो ये पेपर मैंने आपको दिखाना था यहाँ पे, होपफुली ये आप पेपर देख रहे थे। ये फिर आगे थी यूनिवर्सिटी हमारी, एंड मैंने वो नोटबुक जो है उसे रन कर लिया अपने पास। Thank you everyone. Okay, अब यहाँ पे, अ, हम जो अगला काम करने वाले हैं, I am gonna show you something inside this notebook कि ये कैसे काम करेगा, लेटेंट स्पेस इंटरपोलेशन क्या होती है and how we are going to deal with it. और अगर आप गौर करें तो ये generative ai बेसिकली काफ़ी काम करने वाली है जो आपके लिए, something like this, like this, like this, और इसके लिए आपको हैवी सिस्टम भी चाहिए होगा and maybe we need to install something. तो मैं लाइव आपको ये डेमो इस वजह से दे रहा हूँ, अगर ना चली तो मैं किस तरीके से चीज़ों को डील करता हूँ। तो मैं अपनी नोटबुक के ऊपर आपको ले जाता हूँ। अब यहाँ पे हम काम करते हैं। ये मैंने generative ai की नोटबुक डाउनलोड कर ली है एंड, uh, ये इनके रेफरेंस में ऐसे ही रहने दूंगा सिंपली। और मैं क्या करता होता हूँ, इसको डुप्लीकेट करके यहाँ से कॉपी पेस्ट और यहाँ पे कॉपी के बजाय इन क्लास यहाँ पे कर देता हूँ, ताकि जो काम मैं कर रहा हूँ वो ओरिजिनल के साथ कोई, कोई मसला ना करे। अब बड़ी गौर से मेरी बातें सुननी है, अगर आप generative ai को सीखने वाले हैं तो बड़ी गौर से ये सुनिएगा, क्योंकि मैं हर एक कॉन्सेप्ट को इंशाल्लाह क्लियर करने की कोशिश करूंगा। अल्लाह ताला हिम्मत दे मुझे। एंड, और इन कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद you will see कि आपको generative ai सीखना कोई मुश्किल काम नहीं है। ले जनाब, सबसे पहले मैंने TensorFlow यहाँ से ऑन कर लिया और यहाँ पे generative ai के, अ, जो मैंने नोटबुक डाउनलोड किया वो आपको दे दी, ठीक है। अब एक बात मैं यहाँ पे आपको बता दूं, पहले इस नोटबुक को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ इस नोटबुक को डाउनलोड करें और इनकी आउटपुट्स ऑलरेडी रन होती हैं। अगर आपके पास चल रही हैं तो दोबारा री रन ना कीजिएगा, डाउनलोड करके अपने पास सेव करें और इसको व्यू करें। अगर आपके पास जीपीयू नहीं है please do not run this notebook. GPU है then go for it, GPU नहीं है तो इसको रन ना कीजिएगा because it may take some of the powers from your CPU और आपका सिस्टम हैंग या हाल्ट हो सकता है। Keeping in mind that one, ओके, तो ये जनाब मैंने आपको चीज़ें बता दी थी। प्री रिक्विजिट कौन-कौन से हैं, मोर मॉडल्स कौन-कौन से हैं। Here you can find all models currently hosted by T F hub developer. अब ये चीज़ मैं पहले नहीं बता सका आपको due to some reasons, but now आपके पास जितने भी generative ai के मॉडल हैं या दूसरे मॉडल हैं वो इस जगह पे पड़े हुए हैं टी एफ हब के ऊपर, टी एफ हब डॉट डेव, ठीक है, दैट कैन जनरेट इमेजेस। मतलब जितने मॉडल भी इमेजेस जनरेट कर सकते हैं you can find all of them here. हम जो यूज़ कर रहे हैं वो हम यूज़ करेंगे generative artificial faces with celeb A progressive GAN model. Celeb A जो है हमारे पास प्रोग्रेसिव GAN मॉडल है। ये बेसिकली जो है आपका, अ, डिफरेंट किस्म के, अ, मैट्रिक्स जो हैं इसके ऊपर चल रहे हैं। और अगर आप यहाँ पे गौर करें हमारे पास मिक्सट्रल है, योलो वी एट है, इसके ऊपर भी इंशाल्लाह हम काम करेंगे। एफिशिएंट नेट वर्जन 2 है, बर्ट का मॉडल है, आपके पास और भी काफ़ी ज़्यादा मॉडल हैं, अल्बर्ट है, फिर आपके पास एफ नेट है, एक्स एल एम रोबर्टा है, माई टेस्ट मॉडल बिस है। So there are many models out there अगर आप यहाँ पे गौर करें, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है कि ये जो आपने यहाँ पे TensorFlow हब के मॉडल डॉट डेव को आपने जब क्लिक किया तो आपके पास ये जो केगल की आपके पास एक, अ, नोटबुक ओप-, अ, केगल का जो ये फेस ओपन हुआ है, अगर आप केगल के यहाँ पे मॉडल्स पे भी क्लिक करेंगे you will find the same link. Kaggle पे जाके यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एफिशिएंट नेट लिखता हूँ, एफिशिएंट नेट, तो आप चेक कीजिएगा मेरे पास 10 ऐसे मॉडल हैं जो एफिशिएंट नेट के बेस पे चलते हैं। और एफिशिएंट नेट क्या है? एफिशिएंट नेट बेसिकली एक इमेज क्लासिफिकेशन का आर्किटेक्चरल मॉडल है और इसको आप चला के रन कर सकते हैं। TensorFlow के ऊपर भी, PyTorch के ऊपर भी, Keras के ऊपर भी, गूगल के ऊपर भी है ये, और एफिशिएंट नेट लाइट भी है। एंड then आपके पास there are many other, other models as well. तो हमने जो यूज़ करना है वो सिर्फ एक ही करना है, तो इस वजह से अभी हमारे लिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो चीज़ इंपॉर्टेंट है दैट इज़ दिस वन। हमने क्या करना है जनाब, यहाँ पे गौर कीजिएगा, उन्होंने सेटअप का बताया। तो सबसे पहले वो बताते हैं कि इमेजिनियो जो है, ए, image I O, not Imagenio, sorry for that, image I O क्या करता है, ये एनिमेशंस क्रिएट करता है, which we are going to do that. और हमारे पास साइकिट इमेज भी होना चाहिए, which is a scikit learn type of library, लेकिन फॉर ओपन सी वी या कंप्यूटर, uh, फॉर, फॉर कंप्यूटर विजन, तो हमें ये दो लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करना होगा। And then we have to also install the git docs for our, uh, thing. तो जब आप इसको रन करेंगे तो आपके सेम इन्वायरमेंट के अंदर ये तीनों चीज़ें इंस्टॉल होंगी, और अगर ये इंस्टॉल अच्छे तरीके से हो गई देन दैट मीन्स कि आप सब कुछ अब रन कर सकते हैं। मैं इसको रन करता हूँ बिस्मिल्लाह पढ़ के, and let's see how it works. ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ इंस्टॉल होणगियां?
It will take some time. जब तक ये इंस्टॉल हो रही हैं हम नीचे को जाते हैं, एक्सप्लोर करते हैं। अब हमारे पास जो लाइब्रेरीज हैं वो बेसिकली ये हैं। फ्रॉम ए बी एस एल हमने लॉगिंग को ऑन करना है, फिर इमेज आई ओ, पिल आ गया, मैटप्लॉटलिब, नमपाई, TensorFlow, रैंडम स्टेट हमने ले ली, TensorFlow हब भी हमने इंस्टॉल करना है, TensorFlow डॉक जो हमने एम्बेडेड किया है वो भी हमने करने हैं, टाइम ले लिया है इन्होंने, गूगल कोलैब की अगर फाइल्स आप चलाना चाहते हैं you can also run that. फिर आई python, और आई python क्या करता है, ये बेसिकली इन साइड योर टर्मिनल आपको डिस्प्ले की प्रॉपर्टीज़ देता है, यानी कि inside Jupyter notebook you can display things. और आपके पास, अ, साइकिट इमेज जो है ये बेसिकली ट्रांसफॉर्म करने के लिए होती है किसी भी एक चीज़ को। लेटेंट की डायमेंशन आपने बतानी है, 512 यहाँ पे दी गई है। एंड then आपके पास हाइपरस्फेयर और बाकी चीज़ें जो हैं वो एक इमेज को देखने के लिए यहाँ पे प्रोवाइड की गई हैं, which we will, uh, see, uh, in a minute. जब तक मेरे पास इंस्टॉलेशन कंप्लीट होती है, यहाँ पे गो टू के ऊपर मैं जाके देख भी सकता हूँ। फिर लेटेंट स्पेस को इंटरपोलेट करना, यानी कि अब मैं आपको समझाता हूँ जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क क्या होते हैं। आपने कुछ भी चीज़ जो आपके पास एक लेटेंट स्पेस में मौजूद है, लेटेंट स्पेस क्या है ज़रा गौर से सुनिएगा। मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा तस्वीरें मेरे पास पड़ी हैं, उन तस्वीरों से जो डेटा मैंने फीचर एक्सट्रैक्ट किए हैं वो सारे एक ऐसी स्पेस में पड़े हैं विच डजेंट से कि ये तस्वीर किससे बिलोंग करती है फॉर नाउ, ठीक है, it doesn't say anything about that. अब जो लेटेंट स्पेस है ये आपके प्राइवेसी को भी मेंटेन कर रही है, एट द एंड डेटा भी आपके पास है। इस लेटेंट स्पेस की एक डायमेंशन है which is far less than the original dimension. Dimension क्या होती है, किसी भी एक इमेज का जो साइज होता है पिक्सल्स के अंदर प्लस उसके आर जी बी कलर्स प्लस उसका बैच, तो ये तीन चार चीज़ें मिलके एक इमेज का साइज बनाती हैं। वो इमेज का जो साइज है वो एक बड़ी डायमेंशन का है और उसके जो फीचर्स निकाले हैं, ऑब्वियसली अगर एक पूरी इमेज एक इंसान की है, उसका कान निकाल के साइड पे कर दिया, नाक साइड पे कर दिया, दाढ़ी साइड पे कर दी, ग्लासेस साइड पे कर दिए, सो ये छोटी डायमेंशन में चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि बड़ी चीज़ में से छोटी-छोटी निकाल रहे हैं और वो लेटेंट स्पेस में आ गया। अब लेटेंट स्पेस के अंदर जब आपके पास कान, नाक, गला, आंखें, ये सारे ऑर्गन्स आ जाते हैं, तो अब मैं आपको एक बात समझाता हूँ। यहाँ पे मेरी आंखें हैं और यहाँ पे कान है, इनके दरमियान ये जो रास्ता है, ये इतना सा रास्ता, ये इस रास्ते को या इतनी सी जगह को, चीक्स और ये जो मेरी कनपटी आप कह सकते हैं, इस इतनी सी चीज़, ये जो चीज़ है, इसको बनाने के लिए आपको आंख और कान को जोड़ना पड़ता है, तो वो तो बहुत भद्दा लगेगा ना। सो बेस्ड ऑन दैट यहाँ पे आंख और कान के दरमियान जो थोड़ी सी जगह रह जाती है, इसको फिर इंटरपोलेट किया जाता है। अब इंटरपोलेशन क्या होती है, ये लेटेंट स्पेस के अंदर जब भी कोई डिफरेंट किस्म के फीचर्स पड़े होते हैं, उनकी बेस पे जब आप दो फीचर्स को इकट्ठा करते हैं, based on that you can actually interpolate different things together. मिसाल के तौर पे मैंने आपको बताया जब डिफरेंट चीज़ें आपस में मिलती हैं तो उसको दरमियान से इंटरपोलेट किया जाता है। इसकी एक और एग्जाम्पल दे देता हूँ आपको।
डेटा फ्रेम के अंदर जब हम इंटरपोलेशन कर रहे थे, हम जाते जाते दो हमारे डेटा पॉइंट है उनके दरमियान एक मिसिंग वैल्यू थी, तो हम इंटरपोलेट कैसे करते थे, थोड़ा सा इधर से ले लो, थोड़ा सा इधर से ले लो, और दोनों को मिला के जो चीज़ बनती है वो इंटरपोलेशन हो जाती है, ठीक है। यानी कि दोनों चीज़ों की ट्रांजिशनल स्टेट इंटरपोलेशन। अच्छा, इसके बारे में हम और, और भी बात करेंगे। फॉर नाउ हमारे पास इंस्टॉलेशन हो चुकी है। आई बेट के yes yes installation has been done, एक डेढ़ मिनट लगा। नाउ आई विल सी कि ये जो हमारे पास सारी की सारी लाइब्रेरीज हैं, अगर मेरे पास इंस्टॉल हुई तो this thing will work fine, otherwise it will give me an error. तो मैं इसको भी रन करता हूँ and it will take some time, but we will see कि अगर ये मेरे पास काम करती हैं दैट वुड बी नाइस, अगर नहीं काम करेंगे that's also nice I can say. इसको रन कर दिया, ओके। अब इसने मुझे लाइब्रेरी दी है, TensorFlow हब मेरे पास इंस्टॉल नहीं है, so I can install that one here, pip install TensorFlow hub, मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ, collecting and then it will install. मैं सब कुछ बिल्कुल ज़ीरो से इस वजह से कर रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि किस तरीके से किसी प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया जाता है। I know कि मैंने डाउनलोड की है ये notebook, but still to in order to understand I have to run everything कि मेरे पास अगर सब कुछ चल रहा है ना तो आधा काम तो ऐसे हो गया। ले जनाब, मेरे पास चल पड़ा ये सारा काम, आप देखते हैं क्या क्या है इसके अंदर। सबसे पहले हमने लाइब्रेरीज इंपोर्ट की which are necessary for the task जो हम करने जा रहे हैं। लेटेंट डायमेंशन हमने यहाँ पे बता दी, लेटेंट स्पेस की dimension. We could retrieve this value from module dot get input shape if we don't know beforehand which module we are will be will be using. तो 512 हमने रख दी, ठीक है। अब हमने जो हाइपर जो हमारे पास हाइपर स्फीयर है, स्फीयर के अंदर जो हमने चीज़ों को इंटरपोलेट करना है वेक्टर्स की बेस पे, तो वो हमने ये डेफिनेशन फंक्शन डिफाइन कर दिया यहाँ पे, जो मैंने अभी आपको एक बात समझाई है इंटरपोलेट करने के लिए। फिर हमने डिस्प्ले करने के लिए ये एक फंक्शन डिफाइन किया, and then given a set of image show an animation, ये एनिमेशन को शो करने के लिए हमने फंक्शन डिफाइन किया, और ये हमारे पास वर्बोसिटी को हमने सेट कर दिया कि लॉगिंग और एरर्स वगैरह जो हमारे पास हैं इट कैन शो अस। अब हम क्या करते हैं, रैंडम वेक्टर्स के बारे में देखते हैं। Latent space interpolation between two randomly initialized vectors. We will see a TensorFlow Hub module Progan 128 that contains a pre-trained progressive GAN. अब हमने क्या करना है, एक मॉडल जो है प्रोगान या पी आर ओ pro gan, इसको भी बोल सकते हैं क्योंकि प्रो का मतलब है प्रोफेशनल भी कह सकते हैं आप, और gan का मतलब है जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क। लेकिन यहाँ पे प्रोफेशनल इसका मतलब नहीं है, because this is meant with progressive generative adversarial network. So pro GAN, progressive generative adversarial network, और इसका 128 नंबर है। We are going to use this model here, और जो क्या करेगा ये बेसिकली इंटरपोलेट करेगा between two randomly initialize vector.
between two those parts जो नाक और कान मैंने आपको एग्जांपल दी थी यहाँ से, इन दोनों को इंटरपोलेट करने के लिए ये ऑलरेडी ट्रेंड मॉडल है and we can use this model. समझ आ रही है? कोई बहुत मुश्किल तो नहीं हो गया काम? आ रही है ना समझ? ओके, अब मैं इसको रन करता हूँ and it will take some time because this will download from TensorFlow hub, hub dot load. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गूगल के ऊपर, अ, प्रोग्रेसिव gan जो है 128 ये हम डाउनलोड कर रहे हैं और स्लैश वन का मतलब ये है कि हमारे पास जो उसका लेटेस्ट जो, अ, वर्जन है वो हमारे पास आएगा। एंड then हम सिग्नेचर्स जो हैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रख देते हैं ताकि जो भी उसके अंदर वेट्स और डिफरेंट चीज़ें जो हैं वो मॉडल की, ये एक प्री ट्रेंड मॉडल है। अच्छा, अब ट्रांसफ़र लर्निंग में और generative ai में कोई इतना ख़ास फ़र्क, फ़र्क नहीं है। generative ai आधे से ज़्यादा ट्रांसफ़र लर्निंग है। मैं समझाता हूँ बात को, रुको, हाँ हाँ समझा रहा हूँ यार, ओहो समझाता हूँ। Generative AI most of the time uses pre-trained models. Pre-trained models को यूज़ करने को ही ट्रांसफ़र लर्निंग बोला जाता है। बात क्लियर है यहाँ तक? अब अगली बात सुनिएगा। generative ai के अंदर जो आप प्री ट्रेंड मॉडल ऐसे यूज़ करें which can give you a new thing और which can generate a really novel thing, इसको बोलते हैं generative ai। अगर आप प्री ट्रेंड मॉडल को यूज़ करके सिर्फ प्रेडिक्शन या क्लासिफिकेशन करनी है तो वो ट्रांसफ़र लर्निंग होगी, generative ai नहीं होगी। generative ai के अंदर नई चीज़ें बनती हैं। सिंपल Machine Learning और Deep Learning के अंदर आप नई चीज़ें नहीं बनाते, आप सिर्फ प्रेडिक्शन करते हैं बेस्ड ऑन ट्रेनिंग डेटा। समझ आ गई है? तो समझा? ओके ओके जी, तो मैंने मॉडल को डाउनलोड कर लिया। यहाँ पे pro-GAN का मॉडल जो है हमारे पास आ गया, प्रोग्रेसिव जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क का। ये हमने एक और फंक्शन बनाया बिटवीन द वेक्टर्स जो हमने इंटरपोलेशन के लिए यूज़ करना है। हमारे पास पहला वेक्टर 1 है, दिस वन, तो हमने क्या किया, लेटेंट डायमेंशन में से रैंडमली कोई एक फैक्टर उठाया और यहाँ से, अ, दूसरा वेक्टर उठा लिया, कोई भी रैंडमली, ठीक है, हम लेटेंट डायमेंशन के अंदर से उठा रहे हैं, वेक्टर 1 वेक्टर 2। अब हमने क्या किया, create a tensor with 25 steps of interpolation between vector 1 and vector 2। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, वेक्टर्स के दरमियान में हमने बेसिकली इंटरपोलेट हाइपर स्फीयर की बेस पे जो हमने फंक्शन जनरेट किया था, हम इन दोनों वेक्टर को इंटरपोलेट कर रहे हैं, ठीक है। और फिर हम क्या कर रहे हैं, उसकी बेस पे pro-GAN को यूज़ करके use module to generate image from the latent space. ये जो हमारे पास दो वेक्टर थे उससे हम इमेज बना रहे हैं, ठीक है। अब सिंपल काम क्या है, नाक कान गला जो भी आपने उठाया, दो वेक्टर उठाए, उनको इंटरपोलेट कर लिया और इंटरपोलेट करने के बाद pro-GAN उससे एक नई इमेज जनरेट करेगा and then it will return a new image.
अब इंटरपोलेटेड इमेज बिटवीन वेक्टर्स जो है हमारे पास, उसको हम एक्टिव कर सकते हैं और उसको एनिमेट भी कर सकते हैं। सो इंटरपोलेटेड इमेज जो हमारे पास बनेगी एट द एंड, वो इस फंक्शन के थ्रू बनेगी और इंटरपोलेट बिटवीन वेक्टर्स की बेस पे बनेगी। कोई भी दो वेक्टर्स आपने उठाए हैं लेटेंट डायमेंशन के अंदर से, नॉर्मल, uh, नॉर्मल जो वेक्टर्स हैं आपके पास, and at the end you are making an image out of it. अब अगर मैं इसको रन करता हूँ, which is obviously already running, लेकिन मैं चाहूँगा कि मैं खुद रन करूँ because I want to see कि इस पर कितना टाइम लगता है, and then we can have a look कि हमारे पास कितनी देर में इमेज आती है। लेकिन जनाब आठ सेकंड लगे, आप चेक करें, वेक्टर्स को मिला के इंटरपोलेट किया गया and then you can see an image from vector one to vector two. Interpolate की समझ आ गई है? चलें, आजकल एक और मीम बड़ी हिट हुई है, सेम सेम बट डिफरेंट। तो ये सेम सेम है बट डिफरेंट है, समझ आ गई बात की? चलें जी, गुड हो गया। अब ये जो मैं इंटरपोलेशन की आपके साथ बात की है, this interpolation can be between one image to another image, कि आप जब एक इमेज से ऐसे घूम के दूसरे पे जाएं कोई फ़र्क नज़र ना आए। This is also an interpolation. So आपने एक इमेज पकड़ी, दूसरी इमेज रखी और इनके दरमियान इंटरपोलेशन ऐसी कर दी कि फ़र्क ही ना पता चले। मिसाल के तौर पे मेरी दो इमेज, वो अक्सर औकात टिकटॉक के ऊपर भी एक आता है ना कि आप एक इमेज अपनी डालें दूसरी डालें, तो एक इमेज से इस तरीके से दूसरे पे ट्रांजिशन जाएगी कि फ़र्क नहीं पता चलेगा कि कैसे चेंज हुआ। That is exactly we are doing here. एक इमेज पकड़ी, दूसरी इमेज के साथ हम इंटरपोलेट कर रहे हैं। We can also take one feature and we can do the same thing, यानी कि कान और नाक के दरमियान भी हम जब नाक से कान के दरमियान या सॉरी कान से आंख के दरमियान जाएं तब भी इंटरपोलेशन हो सकती है, एक इमेज से भी हो सकती है, मल्टीपल इमेजेस से भी हो सकती है, वीडियो की भी इंटरपोलेशन हो सकती है। कॉन्सेप्ट सुनिएगा, जितने भी मॉडल्स वीडियो की इंटरपोलेशन कर रहे हैं आजकल, वो फ्यूचर में हिट होने वाले हैं। रीज़न बिहाइंड दैट, रीज़न सुन लीजिएगा। तस्वीरों से जो आजकल वीडियोस बना रहे हैं ना, वो इंटरपोलेशन की बेस पे चल रही है। आप एक तस्वीर डालते हैं और उसमें जान आ जाती है। कैसे? ल्यूमियर मॉडल का क्या काम है, वो बालों को हिलाने लग जाता है, आग है तो आग जलने लग जाती है, स्टैटिक तस्वीर से हिलने लग जाती है, ठीक है। और ये सारे काम कैसे हो रहे हैं? ये प्रोग्रेसिव गेन्स, GANs के साथ हो रहे हैं। There are many other transformers as well जिनको हम पढ़ेंगे, but for now keep in mind कि हमारे पास ये वेरिएशन आई है। मैं दोबारा से इसे रन करता हूँ। ले जनाब, अब हमारे पास कोई एक सिंपल इमेज कोई एक और आई है और उनके दरमियान इंटरपोलेशन हो गई है, ठीक है। मतलब हमारे पास दो इमेजेस आई हैं और इनकी इंटरपोलेशन ऐसी हो रही है which you can see here. अल्लाह, ये तो चेक करें, आप देख रहे हैं किस तरीके से इमेजेस बन रही हैं, because we are taking random normal images, ठीक है, यहाँ पे। और ये सेलेब ए जो ए आई मॉडल है ये सेलिब्रिटीज़ की इमेजेस ले रहा है basically, and you can see ये बेसिक है बेसिकली इमेज को जनरेट करने का, but we will see that. So finding closest vector in latent space. अब हम क्या करने वाले हैं, क्लोजेस्ट वेक्टर, अगर एक वेक्टर दूसरे वेक्टर के बहुत ज़्यादा क्लोज है तो उनको पकड़ना है हम अपने, हमने अब तो उसके लिए बेसिकली हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे मॉड्यूल स्पेस से ट्रू इमेज ले लेते हैं। हम पैरामीटर भी सेट कर सकते हैं, टेम्परेचर और टाइप उसकी सेट कर सकते हैं, which I am not gonna do now. Reason ये है कि जब हमारे पास टेम्परेचर सेट होगा, इसका मतलब, अ, सॉरी नॉट टेम्परेचर, टेम्पलेट जो है अगर हम सेट कर देंगे तो वो एक टेम्पलेट से चीज़ें लेगा। बाय द वे, जब आप इमेजेस को जनरेट करते हैं या एनएलपी के मॉडल को जनरेट करते हैं, वहाँ पे आप अपना टेम्परेचर और डिफरेंट किस्म की रैंडमाइजेशन कर सकते हैं, which will gives you different kind of information. जैसे आप चैट जीपीटी से पूछते हैं, आप जब उसको, अ, chat GPT open AI play ground पे जाते हैं तो you can also modify some of the temperature. That's why it came into my mind, but this is as template and type boolean, but we are not going to use that. On the other side ये हमें क्या करता है, गेट मॉड्यूल स्पेस इमेज, फिर उसको अपलोड करता है इमेज को, and then if image from module space यहाँ पे मौजूद है तो उसके साथ आप गेट मॉड्यूल इमेज ले लें, अदरवाइज आप इमेज को टारगेट को अपलोड कर दें, and at the end you can display an image. For example मैं यहाँ पे इसको रन करता हूँ। अब जो हमारे पास यहाँ पे इमेजेस आ रही हैं वो दो ऐसी इमेजेस आ रही हैं which can be closer to each other. देखें ज़रा, राइट साइड किसी और की है, लेफ्ट किसी और की होगी अगर आप गौर करें, और बेस्ड ऑन दैट आप देख सकते हैं कि राइट और लेफ्ट साइड में इतना खास फर्क नहीं नजर आ रहा हमें। वाई? बिकॉज उन्होंने क्लोजेस्ट वेक्टर जो हैं उनको मिला के ये इमेज बनाई है। गौर कीजिएगा, ठीक है। लुक, अब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। After defining a loss function between the target image and the image generated by a latent space. अब यहाँ पे चेक करें कि एक इमेज हमारे पास लेटेंट स्पेस से जनरेट हो रही है, ठीक है, यहाँ पे, और एक क्लोजेस्ट भी होगी। तो आप यहाँ पे अगर देखें तो हर इमेज के बाद आपको कोई सेलिब्रिटी हर इमेज में नजर आएगी, which we gonna show that. After defining a loss function between the target image and the image generated by a latent space variable, we can use gradient descent to find the variable value and that minimize the loss. क्या करने वाले हैं हम? एक हुई इमेज जनरेट जिसे हम फेक इमेज बोल रहे हैं, एक हुई हमारे पास ओरिजिनल इमेज। हमने क्या किया, जो बहुत ही क्लोजेस्ट वेक्टर थे इन लेटेंट स्पेस उनको जोड़ा, एक इमेज बनाई, और वो जो इमेज बन रही है वो ओरिजिनल इमेज से कितना दूर है, यानी कितनी डिसिमिलैरिटी है, इस चीज़ को बोलते हैं लॉस। यानी कि एक तस्वीर जो मेरी है और दूसरी एआई इमेज जनरेटेड है, दोनों में कितना फ़र्क है। ये जो फ़र्क है इसे बोलते हैं लॉस, यानी कि distance from the true to the position. या आप इसको कह सकते हैं जैसे लीनियर रिग्रेशन के अंदर था, सिमिलर कॉन्सेप्ट को देखें तो मॉडल से ट्रू पॉइंट्स का कितना फ़र्क है, यानी कि जनरेटेड और ओरिजिनल इमेज कितनी फ़र्क में है। अगर हम उस लॉस को पता कर लें तो उस लॉस को मिनिमाइज भी किया जा सकता है यूजिंग ग्रेडियंट डिसेंट टेक्निक। ठीक है, लेट्स सी। ओके, अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे यही काम करने वाले हैं। अगर आप गौर करें तो हम यहाँ पे सेट करते हैं किसी भी एक लेटेंट डायमेंशन को, वेक्टर को इनिशियलाइज कर लिया, और यहाँ पे हम pro gan इनिशियल वेक्टर की बेस पे कोई एक इमेज जो है वो यहाँ पे ले आते हैं। ठीक है, हमने इमेज ले आई। अब हम क्या करते हैं, find the closest latent vector, उनको फाइंड करके हमने इसी इमेज के अंदर ओवरफिटिंग को बचाने के लिए रेगुलराइजर यूज़ कर लिया, लॉस को कैलकुलेट करने के लिए हमने ये चीज़ यूज़ कर ली, एंड एट द एंड हमारे पास नंबर ऑफ ऑप्टिमाइजेशन स्टेप हमने यूज़ कर लिए, स्टेप्स पर इमेजेस हमने लगा दिया। जो लॉस और इमेज था इन दोनों के क्लोजेस्ट वेक्टर की बेस पे हम यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं कि हमारे पास आउटपुट क्या आती है, and based on that you will have a procedure जो आपको कुछ आउटपुट देगा। And here you can see जो हमारे पास डिफरेंट किस्म का लॉस आ रहा था after each iteration it's going down down down. ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, जब हम दोबारा से इसको एनिमेट करेंगे then we can see the comparison between two images, एक जनरेटेड है एक ओरिजिनल है। So here you can see कि एक जनरेटेड एक ओरिजिनल दोनों आपस में एक दूसरे के बराबर बराबर आ जाएंगे। That's why we are using this gradient descent technique. अब मैं इसको रन करके दिखाता हूँ, और जैसे ईपॉक्स हमारे चलते थे वैसे ये पूरे का पूरा मॉडल जो है ये बेसिकली एक इमेज को जनरेट करेगा। And here you can see कि हमारे पास इमेज और लॉस हमारे पास आ रहा है, एंड दिस इज प्रोसेसिंग, और it will take some time क्योंकि हमने जो नंबर ऑफ ऑप्टिमाइजेशन स्टेप हैं वो हमने यूज़ किए हैं 200 और स्टेप्स पर इमेज हमारे 5 चलेंगे, and it will take some time. At the end हमारे पास क्या आएगा जनाब, एट द एंड हमारे पास ये लॉस मेजर होके आएगा, and this loss is being reduced based on the gradient descent technique. Gradient descent क्या होता है, एक ऐसा ऐसा पॉइंट जिसने सारे फीचर्स को खुश रखना होता है। जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया था लीनियर रिग्रेशन के अंदर कि एक आर्बिट्रेरी पॉइंट स्टार्ट हो जाता है, उससे फिर आगे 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 चलता जाता है। जितना लॉस यानी कि ओरिजिनल से फेक इमेज या जनरेटेड इमेज का जो फ़र्क जितना कम होता जाएगा उतनी ऑप्टिमाइजेशन अच्छी होती जाएगी। यानी कि एक इटरेशन चली, एक इटरेशन के बाद वो उसने मेजर किया कि अच्छा अब जो इमेज बनी है ओरिजिनल से कितने फ़र्क में है, based on the pixel values, based on some other parameters जो इसके अंदर ऑलरेडी ट्रेंड एंड pro-GAN.
वो क्या करता है, वो वापस आता है, कहता भाई हले काम नहीं बनया। ऑप्टिमाइज़र कहता अच्छा कोई गल नहीं, दोबारा ट्राई मार दें, अगली इटरेशन चली जाती है। फिर वो चेक करता है ओरिजिनल इमेज के साथ, वो कहता भाई हले भी नहीं काम बनया, मतलब अभी भी इमेज प्रॉपर नहीं बनी, देन गो बैक। तो ये इटरेशंस चलती हैं। मैंने यहाँ पे वो वैल्यूज़ जो ऐड की हैं that shows the iteration value. अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, so here you can see मैंने यहाँ पे स्टेप्स ईच इमेज ऑप्टिमाइजेशन के जो नंबर ऑफ स्टेप्स हैं वो मैंने 200 रखे हैं एंड स्टेप्स पर इमेज मैंने 5 रखे हैं, ठीक है। सो हमारे पास नंबर ऑफ ऑप्टिमाइजेशन स्टेप्स 200 हैं हर इमेज के, स्टेप्स पर इमेज हमने 5 चलाने हैं, यानी कि 1000 दफ़ा एक इमेज को हमने देखना है। क्योंकि इमेज का साइज बहुत छोटा है, that is why we have run this on only 1 minute and 16 point something second, right. अब मैं इसको रन करके देखता हूँ एंड यू कैन सी कि हमारे पास जो लॉस है वो यहाँ पे आ गया है, ठीक है। हमारे पास जो लॉस इतना ज़्यादा था वो कम होके यहाँ पे आ गया। एंड यहाँ पे अगर चेक करें तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से एनिमेशन हो रही है डिफरेंट चीज़ों की, but we can also compare the result to the target. हमारे पास डिफरेंट रिजल्ट्स आएंगे। ऑब्वियसली रीज़न क्या है, अगर आप गौर करें उनका लॉस जो था वो अच्छा खासा कम था, हमारा मॉडल जो ट्रेन हुआ है यहाँ पे लॉस ठीक नहीं हुआ because I am using a MacBook machine and it could be a different thing. मैं आपको दोनों नोटबुक साइड बाय साइड रख के दिखा सकता हूँ एंड here you can see, अगर मैं इसको भी नीचे ले जाऊँ, सो यहाँ पे जो लॉस था उनका, उनका लॉस 1000 के करीब आ गया था और हमारा 2000 के करीब है। तो लॉस जब 2000 के करीब है हमारा, लेफ्ट साइड पे हमारा और राइट साइड पे जो उन्होंने मॉडल रन किया था। अब अगर यहाँ पे देखें तो उनकी तस्वीर कुछ इस तरीके से है, हमारी इस तरीके से, बिकॉज ऑफ द लॉस, ठीक है। और अगर थोड़ा नीचे जाएं, ये है जी उनका ओरिजिनल से फ़र्क और ये हमारा ओरिजिनल से फ़र्क है। So you can see a big difference. Reason क्या है? रीज़न वही है कि हमने जो ट्रेनिंग की है या हमारे जो, अ, पैरामीटर्स हैं those could be different than them, और जो उनका, अ, ग्राफिक कार्ड था या, अ, स्पेक्स थी those could be different. और होना नहीं चाहिए ये, लेकिन it happens, uh, based on the MacBook PC. अगर आप इसको, अ, डिफरेंट किस्म के जी पी यूज़ पर रन करते हैं then we can look into it again. मैं क्या करता हूँ, अब इसको दोबारा से रन करता हूँ just to have an idea कि एक डेढ़ मिनट के अंदर अगर हमारे पास कोई चेंज आती है या नहीं, because we have already run this two two hundred multiplied by five जो तकरीबन 1000 के करीब स्टेप्स हैं। तो अब हम देखते हैं कि हमारे पास इमेज कैसे आ रही है। So this is how the GANs network work. और हमारे पास ऊपर वाली एग्जाम्पल के साथ हम खेल भी सकते हैं और ये सारी चीज़ें हम कर सकते हैं। हम मॉड्यूल स्पेस के अंदर डिफरेंट किस्म के टेक्निक्स यूज़ करके इसको और भी इम्प्रूव कर सकते हैं। और आप देखें कि राइट साइड वाली तस्वीर लेफ्ट साइड वाली तस्वीर के तकरीबन बराबर बराबर है, लेकिन फ़र्क आपको नज़र आओगा आंखों में, मूंछों में। ये जो एक फेस फेशियल एक्टर आया यहाँ पे वो भी ख़राब होगा, यहाँ से भी थोड़ा सा मसला है, but at the end you can see कि जो फेशियल एक्सप्रेशंस और बाकी चीज़ें हैं they retain the same thing, right. Okay, एंड यहाँ पे हमारे पास ये अभी भी रन कर रहा है। I just wanted to see कि लॉस कितना हमारे पास डाउन होता है। जितना आप लॉस कम कर लेंगे using some kind of, uh, I would say parameters, ये उतना ही आपको फ़ायदा देगा। Okay, yes, it's, it's already run and, uh, same ही है जी, हमारे पास कोई चेंज नहीं आई। सो, मेरे ख्याल से इमेज जो है हमारे पास कोई इतनी ख़ास नहीं बनेगी, वही बनी है जो पहले थी। यस, और यहाँ पे भी कोई इतनी ख़ास चेंज नहीं आए। So that doesn't matter, at the end आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से प्रोग्रेसिव GANs काम करते हैं। अब आपने देख लिया कि पहले हमने कुछ फीचर्स बनाए, फिर कंपैरिजन किया चीज़ों का, और हमारे पास प्रोग्रेसिव GANs जो हैं कुछ इस तरीके से चल पड़े हैं। And you can also actually change everything. अगर आप शुरू से दोबारा से इस पूरी नोटबुक को रन करते हैं, which I am going to do now, ये मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है, मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ और मैं रीस्टार्ट कर्नल साफ करता हूँ और मैं इस पूरी नोटबुक को दोबारा से रन करता हूँ। And I just want to see कि मेरे पास ये लॉस कितना होता है और ये सब कुछ रन हो रहा है। अगर आप यहाँ पे छोटा सा पॉइंट देखें तो ये रनिंग कर रहा है, ठीक है। तो मतलब ये अगर मैं यहाँ पे चेक करूँ तो मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे ये पॉइंट्स रन कर रहे हैं एंड I am hopeful कि इस दफ़ा जो है वो रिजल्ट डिफरेंट आए। अगर सेम आता है then we have to think about it. ये नोटबुक जो है ऑलरेडी मैंने, अ, जो है वो रख दी हुई है। कहाँ पे रख दी हुई है? इन गिटहब। गिटहब का जो रेपोजिटरी है हमारी, तो आप इसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं। एक ज़रूरी बात मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि whenever you use the notebook जो मैं अपलोड कर रहा हूँ और आप केगल पे अपलोड कर रहे हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कम अज़ कम ना बंदा क्रेडिट दे देता है कि ये किसने बनाई है, क्यों बनाई है। लोग वही नोटबुक उठा रहे हैं वैसे जैसे मैं करवा रहा हूँ, केगल पे अपलोड कर रहे हैं। वो खुदा का नाम लें यार, कम अज़ कम क्रेडिट बंदा दे दे, कुछ नहीं ना कुछ नहीं, कम अज़ कम नाम लिख देता बंदा। बट I would recommend कि आप codanics डॉट कॉम या गिटहब रेपोजिटरी का नाम दें या यूट्यूब का लिंक हमारा वहाँ पे रख दें। It will help us to grow. अगर हम ये टोटली फ्री में आप लोगों के लिए कर रहे हैं तो please, uh, we, we deserve this at the end, ठीक है। तो कॉपी करें लेकिन साथ साथ उनको क्रेडिट दें। ओके, तो जनाबे वाला yes, the loss has been reduced and I am hopeful इस दफ़ा ये हमारे पास इमेज आई है। Yes, we got the same image. So there was something wrong in the, in the starting point जहाँ पे हमने डिफरेंट इमेजेस को ली थी, तो हमारे पास सेम इमेजेस आ गई हैं। Now it's working fine. If image is from the module space, the descent, descent is quick and converge, converges to a reasonable sample. Try out descending to an image that is not from the module space. The des-, this descent will only converge if the image is reasonably close to the space of training images. ठीक है, How to make it descend, descend faster and to more realistic image, one can try using different loss on the image differences, for example the quadratic or some other losses, use different regularizer जो हम लेटेंट वेक्टर के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, and initialize from a random vector into multiple runs. अब ये आपका टास्क ये है कि आपने अपनी एक इमेज डालनी है and you have to try to find out कि आपकी जो इमेज आप डालते हैं क्या उसके क्लोज कोई इमेज आती है या नहीं, या जो नई इमेज बनती है क्या वो इमेज आपके पास, अ, closer to the celebrity image बन सकती है या नहीं। इसका मतलब ये है कि जब आप कोई इमेज डालेंगे तो अगर वो इमेज किसी सेलिब्रिटी के क्लोज हुई then it can find the comparison between those images. तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप किस सेलिब्रिटी की तरह नज़र आते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, जो जनवर्से-, अ, जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स हैं इनके बारे में हमने बात की। आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपको नहीं समझ आई इस लेक्चर की तो इसको एक दफ़ा रिपीटेडली देखें, एक दफ़ा रिपीट करके देखें, and then please also look into the notebook और इसको गौर से पढ़िएगा, इसके कंटेंट को पढ़िएगा। जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क की वेबसाइट पे जाइएगा, वहाँ से ज़रूर देखिएगा विकीपीडिया का पेज, और जो पेपर मैंने आपको बताया आज प्लीज़ उसको डाउनलोड करके ज़रूर एक दफ़ा प्रिंट करके पढ़िएगा ताकि आपको नज़र आए। अगर कुछ चीज़ें समझ नहीं आती कम से कम नाम याद हो जाएंगे। सो हम छोटे छोटे स्टेप्स लेके आगे आए हैं और आज अगर हमारा 138 या उनतालीसवां दिन है इस लेक्चर का, 138वां दिन है, so that means we are already on a big step ahead. ठीक हो गया जी, यहाँ तक क्लियर है? लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। लेट्स सी, मेरी एआई काम ही नहीं करती ना भाई ना, आज नहीं रिएक्शन काम कर रहे। यस आ गए। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। Thank you.